एक मार्ज को चिक्त सक सुनिल बर्णमाल के अपहरन कांड से जुड़े हुए मामले में पुलीस ने सक्रियता दिखाई है नारगंजो जंगल से बरामद कर लिया गया है इस अपहरन कांड में सनलिप्त दो लोगों को भी जमुई के सोनो पुलीस ने गिरफतार कर लिया है आज प्रेस कंफरेंस में इस सफलता की बावत जानकारी दी जमुई के सोनो पुलीस ने महुआ सराब के साथ दो कारोवारी को गिरफतार किया है कोरिया गाउं की बहियार से यह गिरफतारी हुई है ठाना ध्यक्ष राजेस कुमार ने इस बारे में जानकारी दी कि गुप्त सुचना के अधार पर यह कारवाई की गई है जिसमें पुलीस को सफलता हाथ लगी देशी 10 लिटर महुआ सराब के साथ दो कारोवारी को गिरफतार किया गया है दोनों सराब कारोवारी को ठाने पर लाकर पुलीस आवस्यक कारवाई शुरू की लेकिन यह मजदूरों को लाने में बिल फुल नहीं लाना चाहते है मजदूर आने के लिए बिलक रहे हैं मर रहे हैं पैदल चल रहे हैं न स्रे मिर्टू की ख़वर आ रही है बल्गे सेखपुरा इसे जिले का एक नौजवान जो है मजदूर उसने आत्मत्या कर लिया ये सब खबरें आ रही है कोराइंटाइन जिनको लाएं है को कोराइंटाइन सिंटर बनाया कोराइंटाइन सिंटर का आलम यह है कि वहां जिसको अच्छा आद्मिको भी रख दिया जागा तो वो मर जाएगा बीमार हो जाएगा और सरकार ने क्या किया बिहार सरकार ने एक ब हमारी पार्टी इसको लोगतंतर पर हमला मांती, हमारी पार्टी समस्ति है कि आप मद्दूरों को नहीं ला सकते हैं अगर तो वहाँ जीने के लिए 10,000 पर उनके खाते में डालिए आप जिन मजदूरों को ला रहे हैं उस पर 10,000 पर से ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा है आपको तो आप लाना नहीं चाहते हैं मजदूर आये बगएर रुकना नहीं गवा रहा है उसको चुकि वहाँ भूख और बीमारी से वो घबडा गया है लड़ रहा है तो हम सरकार से कहना चाहते हैं कि आप अब लंग कदम उठाइए मीडिया को रोकने के बजाए आप अपनी बदिंतजामी रोकिए मीडिया को प्रतिवंधित करने के खलाब आप प्रस्ताचार और लूट रोकिए इस कोरोना की महाबारी में सभी जिलों में बिहार से जो खबरे आ रही है जादा तरितकारी और करमचारी लूट मचाने में लगे हुए है आप इसको प्रतिवंधित करिए बिहार के पटना के ग्रामिन इलाके में समिर्धी एबम लब्द परतिष्ठित किसानों की कार्ज गुजारी से लोग उत्साहित हैं गनित्यग्य रुपेश कुमार एबम सिक्षाविद डॉक्र सुंदर कांत चोधरी एक नए किर्तिमान की तरफ बढ़ रहे हैं जिससे इहां के किसान और खासकर यूबा किसान काफी प्रेरित हैं इनके कार्जों से प्रेरित होकर खेती किसाने की तरफ भी यूबाओं का रुजान अब बढ़ने लगा है जिसका कारण है दल्हन की खेती में मूंग की खेती जो बीना खाद की संभभ हो रहा है बैघ्यानिक तरीके से अब बिना कोई खाद के कंपोस्ट के माध्यम से या खेती की जा रही है जो लाव वर्दक साबित हो रहा है निशित रुप से इसे युबा प्रेरित होंगे किसानों को नए उर्जा मिल रही है बिहार ही नहीं अपी तू बिविन छेतरों के लिए दूसरे परदेशों के लिए भी यह मिशाल बन रहा है एटू जेट नेजुलाइब ने इन किसानों से बाचित की और इस खेती के राज के बारे में पुछताज की देखिए क्या कुस्क बताया दो द्वाई किसान एक समिर्द साली किसान इस गाउं के लब्द प्रतिष्टी दूसरे गड़ी तक यह रूपेजी जो दौनों अपने खेत में जो है सोलालाहते मून को देख रहे हैं निहार रहे हैं लगता मानों भविस्ट में यह मून की खेती जो साकाड होगा उस मून की दाल होगी और यह दाल यह लोग ग्रहन भी करेंगे और आम जनों के लिए भी दाल यह कामयाब होंगे उनके भोजन के कटोडी में दाल पड़ेगा ऐसा मेरा भी स्वास है तो सुर्बाण जी आप बताएं जाये सुर्बाण जी आपका पड़िच Edi ऐसा है यह मून की खेती में क्या मतलब्फ है यहाँ पर तू फूल लग गई है लगता है जो कुछ दान मतल क्षीमी भी लग गई इसका क्या मतलब्फ अब तक तही प्ळड जाता है जगिने से किछना सक्दवाउगा का पर्योपियत है, तो उससे ही नहीं होई सब जिलगाई, जो है ना जिलगाई बहुत तंग कर रहा है, जोज रहेंगे इसमें अभी रुपेश जी, एक छीमी भी लाए हाथ में, वो छीमी जो है सो बनके तढ़ार हो गया है, जो है सो बनके जो है जो है एक छीमी लेके आपी भाव बीवल है और छीमी इनके हाथ में नको लगता है, जो लगता है मुझे इसा लग रहा है जो बहुत बड़ी छीज की प्राप्तित ही है मैं इनसे पूछना चाहता है, इनके उत्सा को मेरा सम्मान है, आननन चंदन, बंदन और अभी ञांना है क्या रुपेजी आपके हाथ में क्या है यह ऐ नहीं है तो इसका क्या होता है यह यह दाल निकलेगा जी अब बहुत उलस्त है बहुत है अच्छा लग लग रहा है और होगो मना कर रहा था के है मतबौ जी-जी लिल गाय का केस है जी बहुत बड़बार करता है फसल तो उसके लिए था हमारे मनुवर बोले हैं सुनिल जी महुदय जो उसके निस्पादन है तो देखे दिखा रहे हैं मुझे एक एक्सपेडिमेंट करना था जी जी चलिए तो ये दो बीगे में ये खेती है ये जो है मुझ की खेती हुई मुझी में फूल भी लगी है खली है दाने भी होगये हैं उसके कहड को रोखने हे हैं तो आज दवाग का चिटकोः चैका आज जाएं मुझेफरपुर के बोचा में आज एक गराहा को उस समय जटका लगा जब ATM से उन्हें फटा हुआ नोट मिला कई नोटों में कागज भी सटे हुए थे लिहाजा गराहा के होसूर गए गराहा का बताना है कि उसने ATM से 9000 रुपे निकाले लेकिन जब नोटों को देखा तो उनके होसूर गए वज़ा क्या था खुद पिरित गराहाक ने क्या कुछ बताया आप ही देखिए 9000 रुपे हम अभी निकाले हैं ATM से और देखिए जो 2000 का चार नोट निकला है जो कि फटा हुआ है और पेपर भी चिपकाया हुआ सर्फुतिनपूर्ण SBI ATM से यह नोट देखिए यह नोट देखिए यह सर्फुतिनपूर का SBI ATM है जो कि अभी अभी 510 में पहले बैंक वाले जो यहां पर आये तो डाल के गए हैं इस नोट की हालत देखिए किसी तरह से लगता है कि यह नोट जान मुझकी से एटिया में डाला गिया है बैंक के दोरह सारा नोट फटा हुआ है आप गोर से इस नोट को देख सकते हैं सारा नोट फटा हुआ है क्योंकि अगले ने 9000 को यहां से निकाले हैं यह यहां पर बहुत सारे लेग है तर्फुतिन पूसका State Bank ATM है और अभी अभी पांस से दस में पहले ही हो बैंक वाले यहां पैसे दाल के गाए इसमें आपका नाम के हुआ है मेरा नाम पक्तु कुमार चोजरी है जहर जारंग दी है वैसे निकालने के लिए आये थे और यह फटा फटा नोट निहला है